हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सरकारी जोश में। और आज मैं आपको एक टॉपिक लेके आया हूँ, इंडियन रेलवे का है dfccil। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि dfccil में वैकेंसी निकली हुई है, तो उसी के बेसिस पे अब मैं आपको हिस्ट्री कराऊंगा dfccil की और इंडियन रेलवे की। तो इसलिए मैं ये टॉपिक बहुत ज़्यादा ही, मतलब ये समझ लो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसी के बिहाफ पे मैं अपना आज ये वीडियो बना रहा हूँ और ये मेरे नोट्स के द्वारा बनाई गई वीडियो है। तो अगर मेरे नोट्स के द्वारा आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच में शेयर कर सकते हैं। और अगर मेरे नोट्स में कोई कमी दिखाई दे तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे कि मैं अपने अकॉर्डिंग उनको सुधार सकूं। तो धन्यवाद दोस्तों, आइए चलते हैं अपनी वीडियो की ओर। तो आप देख पा रहे होंगे मेरे नोट्स में सबसे पहले dfccil। dfccil की फुल फॉर्म होती है dedicated freight corridor corporation India limited. ये dfccil इस तरीके की, मतलब एक ये ऑर्गेनाइजेशन था जिसके तहत हमारी मालगाड़ियाँ होती हैं। मालगाड़ी जो होती हैं वो माल ढोती हैं, तो माल ढोने ढोती हैं तो उसके लिए स्पेशल बनाए गए थे ट्रैक। इन ट्रैकों का जो बनाने का काम था वो dfccil के अंडर में ही था। तो हम चलते हैं एक करंट अफेयर्स के क्वेश्चन लेते हैं, फिर मैं आपको इसकी हिस्ट्री बताऊंगा किस तरीके से है। सबसे पहले आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा मेरी कॉपी के नोट्स में, भारतीय रेलवे, भारतीय रेलवे द्वारा फ्राइट रेवेन्यू कितना अर्न किया गया। क्या कह रहे हैं? फ्राइट रेवेन्यू यानी कि जो माल ढोया है हमारा उसका कितना कमाई हुई है, कब, ये पूछ रहे हैं 2020 से 2021 में। तो 2020 से 2021 के बीच में जो हमारी कमाई हुई है फ्राइट रेवेन्यू के अकॉर्डिंग 1.17 लाख करोड़ रुपए। कितने? 1.17 लाख करोड़ रुपए हमारी कमाई हुई है फ्राइट रेवेन्यू के अकॉर्डिंग, ठीक है। और इसी के बेसिस पे आगे चलते हैं, जबकि फ्राइट वेट मतलब कितना माल ढोया गया था 2020 से 21 के बीच में, तो इसमें ढोया गया है हमारा माल 1232 मिलियन टन। कितना? 1232 मिलियन टन। अब चलते हैं आगे, एक आगे क्या है, 2020 से 21 में किसानों के लिए जो रेल चलाई गई है, यानी कि किसान रेल जो चलाई गई है वो टोटल कितनी चलाई गई हैं अब तक, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब तक कितनी रेल चलाई जा चुकी है? साढ़े चार सौ ट्रेन चलाई जा चुकी हैं किसान रेल। कितनी रेल, कितनी रेल चलाई जा चुकी है? साढ़े चार सौ ट्रेन, यानी कि 450 किसान रेल चलाई गई हैं अब तक, यानी कि 2020 से 2021 के बीच में। आइए चलते हैं हम dfccil की हिस्ट्री क्या है। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं dfccil की हिस्ट्री क्या है। तो आइए चलते हैं, हम चलते हैं थोड़ा सा पहले सन 2006 के। सन 2006 के टाइम की बात है, उस समय इस कंपनी की स्थापना होनी थी। इस कंपनी की स्थापना डीएफसी के नाम से हुई थी, dedicated freight corridor, dedicated freight corridor, ठीक है। उस समय क्या होता कि जो हमारे चार महानगर थे और चारों महानगरों को जोड़कर एक योजना बनाई जा रही थी जिससे कि माल को ढोने में आसानी हो और हमारा जो खर्चा आता है वो कम लगे। तो खर्चा आता है वो कम लगे, इसी के बेसिस पे डीएफसीसी की स्थापना की गई थी। तो उस टाइम पे हमारे प्राइम मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह, उन्होंने एक योजना बनाई योजना बनाई डीएफसी के नाम से, जिसका नाम था डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। इसमें चार जो स्वर्णिम नगरों को जोड़कर एक योजना बनाई। फिर ये योजना बनी थी केवल किसके लिए? मालगाड़ी, जिस पे केवल क्या चल सके? मालगाड़ी ही चल सके। फिर यह क्या कहलाया? डीएफसी कहलाया। अर्थात क्या कहलाया ये देख सकते हो आप, डीएफसी कहलाया है, ना कि dfccil। जब ये कंपनी बन जाएगी तब इसमें सीसीआईएल जुड़ जाएगा। तो देखते हैं कौन कौन से चार महानगर थे वो हमारे। इसमें चार महानगर थे हमारे दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। कौन कौन से थे? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। ये चार महानगर थे। इन चारों महानगरों को जोड़कर हमारे डीएफसीसी की स्टार्टिंग की गई थी सन 2006 में। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। आगे चलते हैं तो हम देख रहे हैं कि फिर बाद में इस कंपनी में सीसीआईएल जुड़ गया था, यानी कि कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड जुड़ा। कौन से एक्ट के तहत? ये सबसे मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि कौन से एक्ट के तहत जुड़ा था। ये आपका एक्ट आता है 1956 के, 1956 के एक्ट के तहत ये जोड़ा जोड़ा गया था इसमें। और कब? 30 अक्टूबर, 30 अक्टूबर सन 2006 में। कब जोड़ा गया था? 30 अक्टूबर सन 2006 में। कहने का मतलब ये है कि dfccil की स्थापना पूर्ण रूप से 30 अक्टूबर 2006 में हुई थी। कौन से एक्ट के तहत हुई थी? 1956 के एक्ट के तहत हुई थी। तो आइए दोस्तों अब हम चलते हैं अपने dfccil के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमारे प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं, तो उनकी तरफ चलते हैं, जैसे कि आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, what is the total length of Indian railway of 2021? यानी कि 2021 के अकॉर्डिंग हमारे जो लेंथ है टोटल रेलवे की कितनी है? हम देखें तो लगभग अप्रोक्सीमेट उनहत्तर, यानी कि 69,000 है, अप्रोक्सीमेट 69,000 किलोमीटर। कितनी है? लगभग 69,000 किलोमीटर है अकॉर्डिंग टू 2021। जबकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया था अड़सठ हज़ार एक सौ पचपन किलोमीटर 2019 के according. Second number of question पे चलते हैं हम। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है हमारा ये क्या है कि longest distance running train of India, यानी कि सबसे ज़्यादा दूरी तय करने वाली ट्रेन कौन सी है? तो आप जानते होंगे ये तो बहुत ही ओल्डेस्ट क्वेश्चन है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि विवेक एक्सप्रेस, विवेक एक्सप्रेस ये ट्रेन है, ये चलती है हमारी कहाँ से? डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक। कहाँ से? डिब्रूगढ़ से कहाँ तक? कन्याकुमारी तक। ये इन दोनों की लोकेशन आपको पता ही होगी। तो चलिए चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या है? Indian railway. क्या है? इंडियन रेलवे के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा जो कमाई यानी कि हमें रेवेन्यू मिलता है, राजस्व जो मिलता है, वो किस चीज़ से मिलता है? वो हमें सबसे ज़्यादा मिलता है कोल से, यानी कि किससे मिलता है? कोयले से। ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपका। आगे चलते हैं। ये जो मैं सारे क्वेश्चन आपको करा रहा हूँ, ये सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पेपर में पूछे गए हैं। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि what is the proposed train load under dedicated freight corridor, यानी कि हमारे जो फ्राइट कॉरिडोर है उसके अंडर में मतलब कितने माल लोड करने की जो क्षमता यानी कि प्रस्ताव हुआ था, प्रपोज्ड हुआ है, वो कितना है? अप्रोक्सीमेटली तेरह हज़ार टन्स। कितना है? तेरह हज़ार टन्स। चलिए दोस्तों, अगर आपको समझ में आया तो आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।